Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए very easy and very tasty tiffin box recipe. तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। तो यहाँ पे एक पैन में ले लिया मैंने वन टेबल स्पून जितना ऑयल, या फिर आप बटर भी ले सकते हैं, और तीन से चार लहसुन की कलियाँ फाइन चॉप करके इसमें ऐड कर दी और बस हल्का सा इसे फ्राई कर लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे कुछ वेजिटेबल्स। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ले ली गाजर, थोड़ी सी शिमला मिर्च और थोड़ी सी प्याज ले ली और बिल्कुल बारीक करके इन्हें ऐड कर देंगे और एक मिनट के लिए हमें हाई फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो जब तक सब्जियां फ्राई हो रही हैं यहाँ पे ब्रेड की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे तीन स्लाइस ले ली मैंने ब्रेड की और इसके कॉर्नर्स को भी नहीं कट की क्योंकि फ्रेश है और आपको निकालने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से बिल्कुल छोटे टुकड़ों में हमें कट कर लेना है जिस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से मैंने क्यूब्स में इसे कट कर लिया। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो किसी भी तेज़ धार वाली छुरी से आपने इस तरह से इसे कट कर लेना है। तो ये देखिए ब्रेड की कटिंग हो चुकी है और सब्जियां भी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो ऐड कर देंगे हम कढ़ाई में। तो सब्जियों को हाई फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राई करना है, वरना सब्जियां पानी छोड़ देंगी, सोगी हो जाएंगी, खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। सब्जियां ऑप्शनल है, अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, या फिर और भी सब्जियां आपकी फेवरेट हो वो ऐड कर सकते हैं, जैसे कॉर्न है या फिर आप मटर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया शेजवान सॉस, एक टेबल स्पून भर के इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप बहुत ही तीखा चटपटा बनाना चाहते हैं तो इसमें हॉट सॉस है, चिली सॉस है या फिर ग्रीन सॉस भी आप ऐड कर सकते हैं। और एक टेबल स्पून इसमें ऐड कर देंगे टोमेटो सॉस। तो यहाँ मैं अपनी बेटी के लिए टिफ़िन के लिए बना रही थी, तो इसलिए मैंने कुछ भी इसमें मिर्ची ऐड नहीं की क्योंकि तीखा बिल्कुल भी नहीं खाती है। और ये थोड़ा सा ऐड कर देंगे बस सोया सॉस। तो मेरे पास डार्क सोया सॉस थी इसलिए मैंने कुछ बूंदें ली, वरना इसका कलर ख़राब हो जाएगा। और थोड़ा सा ऐड कर देंगे मिक्स हर्ब्स या फिर ओरिगेनो, और इसके ऊपर थोड़ा सा ऐड कर देंगे चिली फ्लेक्स। अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा आप तीखा भी बना सकते हैं, इसमें मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। और एक स्लाइस इसमें ऐड कर देंगे चीज़ की, या फिर आप मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर सकते हैं या फिर चीज़ स्किप कर सकते हैं। वैसे भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे और कुछ मिनट के लिए हमें ढक देंगे ताकि चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाए अच्छे से। और फ्लेम को हमें लो रखना है, हमें ब्रेड को बिल्कुल भी कड़क नहीं करना है, सॉफ्ट ही रहना चाहिए। ये देखिए चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और हमारे tiffin box भी बन के तैयार हो चुका है। तो आप नाश्ते में बनाइए, चाय के साथ बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ईजी इसे बनाना, बहुत ही खाने में बहुत ही टेस्टी और साथ ही साथ हेल्दी भी है ये। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से, बच्चों को तो बहुत पसंद आता है क्योंकि बच्चों को खुश करना बहुत ही मुश्किल टास्क होता है कि वो पूरा अपना लंच बॉक्स फिनिश करके आएँ। इस तरह से बनाएंगे तो वो ज़रूर लंच बॉक्स फिनिश करके आएंगे और आपसे डिमांड करेंगे दोबारा बनाने की। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
ब्रेड की सिंपल एंड इजी recipe.